दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Prajapati News में। पानी में दुबई से मुंबई तक चलेगी ट्रेन, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर वीडियो दिख रहा होगा। यही वाली ट्रेन पानी के अंदर चलती है। चलिए इस ट्रेन के बारे में पूरी डिटेल में बताते हैं। क्या पूरा हो पाएगा दुनिया का सबसे बड़ा megaproject? और क्या इसी के साथ china बन जाएगा दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश? दोस्तों, हम सभी जानते हैं china खुद को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनाने के लिए एड़ी चोटी का बल लगा रहा है। लेकिन अब china ने जो करने की ठानी है उसे सुनकर कोई भी हैरत में पड़ जाए, क्योंकि इस बार china का इरादा सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग हब बने रहने तक सीमित नहीं है, बल्कि वो अपने देश को अमेरिका तक ट्रेन से जोड़ना चाहता है। सुनने में यह बात भले ही नामुमकिन लग रही है, भला china से अमेरिका तक ट्रेन का सफर कैसा होगा? लेकिन दोस्तों, अंडर वाटर ट्रेन लाइन के जरिए china अपने सपने को पूरा करने की तैयारी में है, जिसके बारे में आज मैं यानी आपका दोस्त विशाल प्रजापति आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। china पूरी प्लानिंग में लगा हुआ है कि कैसे भी करके वो मेनलैंड china को United States से कनेक्ट कर सके, और इसलिए ये जो railway track होगा ये नॉर्थ ईस्ट रीजन से शुरू होगा और फिर साइबेरिया से होते हुए ईस्टर्न रशिया जाएगा और फिर समुद्र के रास्ते अंडर वाटर ट्रेन लाइन के जरिए ये railway track अलास्का पहुंचेगा और तब ये railway track कनाडा के यूकॉन माउंटेन्स और ब्रिटिश कोलंबिया होते हुए आखिरकार United States में कदम रखेगा। और एक बार ये railway लाइन United States पहुंच गई, उसके बाद तो ये अमेरिका के हर मेजर ट्रेन स्टेशन से कनेक्ट करने लगेगी। और ये जो पूरा डिस्टेंस इन सब में कवर होगा वो 8000 मील यानी कि लगभग 13,000 किलोमीटर होगा। दोस्तों, ये china, रशिया, कनाडा और यूएस के बीच का जो ट्रेन नेटवर्क होगा उसका आइडिया साल 2014 में चाइनीज इंजीनियर के दिमाग में आया था, जिसमें वो बहुत ही major trans continental train track बनाना चाहते हैं। और उनका कहना है अगर ये प्रोजेक्ट बन गया तो कोई भी इंसान मात्र दो दिन में china से अमेरिका ट्रेन के जरिए पहुंच सकता है। और ये तो आपको बताने की जरूरत नहीं कि जो ट्रेन की राइड होती है वो प्लेन से काफी स्मूथ होती है, जिसमें आप बाहर का नज़ारा देखते हुए आराम से एक देश से दूसरे देश पहुंच सकते हैं। और जाहिर सी बात है, जब ये railway track चार देशों से होते हुए निकलेगा तो इसकी वजह से टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। वैसे भी अगर आप china से यूएस के लिए प्लेन लेंगे तो उसमें चौदह घंटे का वक्त तो लगेगा ही, जो कि एक प्लेन में बैठे रहने के लिए काफी ज्यादा होता है। आसमान की इतनी ऊंचाई पर इतना लंबा वक्त बिताना बिल्कुल भी आसान नहीं है। लेकिन जब बात ट्रेन यात्रा की आती है तो बाहर का नज़ारा देखते हुए सफर कब बीत जाता है पता नहीं चलता। और अगर ये railway सिस्टम बन गया तो ये दुनिया के सबसे बड़े railway रूट ट्रांस साइबेरियन से भी 1800 मील ज्यादा बड़ा होगा।
और इसमें जो टनल होगी वो अपने आप में इंग्लिश चैनल से चार गुना ज़्यादा बड़ी होगी। अब इन सब की प्लानिंग तो हो रही है और अगर इस प्रोजेक्ट को हरी झंडी मिल जाती है तो इस पूरे मेगा प्रोजेक्ट में 200 बिलियन डॉलर्स का खर्चा आएगा। जो मेन सरफेस में railway रूट बनेगा, उसे बनाना तो ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, लेकिन जब बात टनल बनाने की बात आएगी तो उसे बनाने के लिए बहुत सारे स्किल्ड और एक्सपीरियंस्ड इंजीनियर्स की ज़रूरत पड़ेगी। हालाँकि china ने इसकी भी तैयारी कर रखी है और वो किस तरह इस पूरे काम को अंजाम देगी, इनका कहना है कि ये सारी टू वे ट्रैफिक में तीन अलग अलग लेवल्स में डिवाइड होंगी। जो ऊपर लेवल होगा उसमें हाई स्पीड ट्रेन चलेगी, जो नीचे वाला लेवल होगा उसमें धीरे चलने वाली कार्गो और पैसेंजर ट्रेन चलेगी और जो बीच वाला लेवल होगा उसे इमरजेंसी के लिए रिजर्व रखा जाएगा। दोस्तों, जो कार्गो ट्रेन होगी वो बहुत ही आराम से 100 मिलियन टन कार्गो एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकती है और ये बहुत ही बड़ी संख्या है क्योंकि ट्रेन के जरिए ट्रांसपोर्ट किया जाने वाला सामान बहुत ही सस्ते में इंपोर्ट किया जा सकता है। और अगर पैसेंजर्स की बात की जाए तो किसी भी पैसेंजर को अलास्का से रशिया जाना है तो वो 20 मिनट में हाई स्पीड ट्रेन पकड़कर एक जगह से दूसरी जगह पहुँच सकता है, क्योंकि ये जो टनल बनेगी उसका अकेले का एक्सपेंस 35 बिलियन डॉलर होगा और इन सारी चीज़ों को बनने में 12 से 15 साल का वक्त लग जाएगा। और इस मेगा प्रोजेक्ट में कई सारे इंटरनेशनल फर्म्स और कंस्ट्रक्शन कंपनीज अपना योगदान देंगी, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है जिसे संभाल पाना किसी एक के बस की बात नहीं है। और यकीन मानिए, अगर ये प्रोजेक्ट बन गया तो इतिहास का सबसे महँगा प्रोजेक्ट कहलाएगा। लेकिन इन सब चीज़ों में काफ़ी दिमाग और एडवांस लेवल की इंजीनियरिंग चाहिए होगी, क्योंकि बर्फीले पानी से इस railway track को बचाए रखना किसी चुनौती से कम नहीं है। ऊपर से समुद्र की तेज लहरें बने बनाए काम को चौपट कर सकती हैं। ऐसे में China, Russia, Canada, America railway line जो होगी वो दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव और एम्बिशियस मेगाproject बनेगा, क्योंकि आज तक इतिहास में इतना बड़ा प्रोजेक्ट कभी नहीं बनाया गया जिसमें सालों लग सकते हैं। लेकिन china का कहना है कि उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से वो इस काम को बहुत ही कम वक्त में और बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार कर देंगे, जिसकी वजह से न सिर्फ टूरिज्म बढ़ेगा बल्कि ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री को काफी ज्यादा फायदा होगा। वैसे इतने बड़े railway लाइन के बारे में सुनकर उसे हजम करना हमारे लिए तो आसान बात नहीं है, लेकिन अगर china कह रहा है तो उसकी बात में कोई ना कोई दम तो होगा, क्योंकि जो देश सालों से मेहनत करके खुद को मैन्युफैक्चरिंग का हब बना सकता है, अलग-अलग तरह की टेक्नोलॉजी ला सकता है, उसके लिए इतने बड़े railway लाइन को तैयार करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। लेकिन हाँ, china तो अपने ये railway लाइन वाला मेगा प्रोजेक्ट बना देगा, लेकिन लोगों का इस प्रोजेक्ट पर विश्वास होना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि हम सभी जानते हैं china का माल कैसा होता है, वो किस तरह बिल्ड क्वालिटी और अपने सामान में लाते हैं। हालाँकि उनकी बहुत सी चीज़ें बहुत अच्छी भी होती है, हम हर चीज़ को तो गलत नहीं कह सकते, लेकिन जब बात इतने बड़े मेगा प्रोजेक्ट की आती है तो दिमाग सोचने पर मजबूर हो जाता है, क्या वाकई में china इस काम को करके दिखा पाएगा? और अगर china ने इसे करके दिखा भी दिया तो क्या वाकई में इतनी बड़ी यात्रा करनी लोगों के लिए सुरक्षित होगी? क्योंकि अगर खर्चे पर ध्यान दिया जाए तो हम सभी जानते हैं कि प्लेन से कई गुना सस्ता ट्रेन में यात्रा करना होता है, और अगर इतनी बड़ी railway लाइन बन जाएगी तो इंसान एक नहीं बल्कि चार देशों से होता हुआ अमेरिका पहुंचेगा, जो सच में काफी अनोखा है। वैसे अगर आपको मौका मिले तो आप भारत से ट्रेन में बैठकर अमेरिका जाएँ तो क्या आप इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहेंगे या फिर प्लेन यात्रा ही आपको सबसे बेहतर लगती है? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में देना। इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।